नमस्कार दोस्तों, हम देख रहे थे हिंदी की शिक्षण विधियों के टॉप इंपॉर्टेंट 500 प्रश्न दोस्तों। आज हमारा वीडियो नंबर 10 रहेगा जिसके अंदर कंप्लीट हो जाएंगे हमारे 500 क्वेश्चन दोस्तों। दोस्तों अभी तक अगर आपने सभी क्वेश्चन नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाइए, हिंदी के नाम से बनी हुई है, सभी वीडियो देखिए, नंबर वाइज आपको वीडियो है वहां पर मिल जाएंगे दोस्तों। इसके अंदर हम चार सौ इक्यावन से लेकर 500 तक के जो क्वेश्चन है वो इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं दोस्तों। अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के अंदर ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करें दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चनों की ओर। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। क्वेश्चन है, आपकी कक्षा में कुछ विद्यार्थी है जो सड़क को सड़क बोलते हैं, इसको सबसे संभावित कारण है, इसका सबसे संभावित कारण क्या है दोस्तों? सड़क को क्या बोलते हैं? वो सड़क बोलते हैं। लापरवाही का होना, उनकी मातृभाषा का प्रभाव, उन्हें हिंदी न आना, सुनने में समस्या। तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी, उनकी जो मातृभाषा है, मातृभाषा है उसका क्या है, प्रभाव है दोस्तों ये। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। एक बहुभाषिक एवं बहुसांस्कृतिक कक्षा के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? यहाँ पे बात किसकी हो रही है? बहुभाषिक और बहुसांस्कृतिक जो कक्षा है उसके बारे में कौन सा कथन है जो सही है? तो यहाँ पे आपका सही रहेगा ऑप्शन बी वाला, बालकों को केवल मानक भाषा के प्रयोग के लिए ही अनुमति होनी चाहिए, ऑप्शन बी सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। एक से अधिक भाषाओं का प्रयोग, एक से अधिक भाषाओं का प्रयोग संज्ञानात्मक रूप से समर्थ होने का संकेत है। एक से अधिक अगर आप भाषाओं का प्रयोग करते हैं तो संज्ञानात्मक रूप से समर्थ होने का क्या है, संकेत है। ऑप्शन सी आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। मैं अपनी कक्षा में बहुभाषिकता को महत्व देती हूं, इसलिए मैं इसलिए मैं सभी बच्चों को अपनी मातृभाषा में कहने सुनने की आज़ादी देती हूं। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बहुभाषिकता में बाधक है, बहुभाषिकता के अंदर बाधक क्या है? शिक्षक के क्षेत्रीय भाषाओं के प्रति नकारात्मक रवैया, ये भी है। छात्रों के अन्य भाषाओं के प्रति अरुचि, ये भी है। शिक्षक द्वारा छात्रों को अपनी भाषा के प्रयोग पर मनाही, यह भी है। डी ऑप्शन सही रहेगा, उपरोक्त सभी दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बहुभाषिक कक्षा में सुदृढ़ शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के लिए क्या करना चाहिए? छात्रों को उनकी मातृभाषा में बोलने के भी अवसर देने चाहिए। आपका सी ऑप्शन यहाँ पे क्या रहेगा, सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। हिंदी की कक्षा में प्राय हिंदीतर भाषी बच्चे अरुचि प्रदर्शित करते हैं, क्यों करते हैं?
हिंदीतर भाषी जो है वो बच्चे अरुचि प्रदर्शित करते हैं। क्यों करते हैं दोस्तों? उन्हें तुलनात्मक रूप से हिंदी बहुत क्या लगती है? कठिन लगती है। जो हिंदी भाषा के छात्र नहीं है और हिंदी की कक्षा चल रही है तो उन्हें क्या लगती है? हिंदी कठिन लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। गैर हिंदी भाषी बच्चे हिंदी सीखने में कठिनाइयों का सामना करते हैं। क्यों करते हैं? क्यों करते हैं? हिंदी और उनकी मातृभाषाई संरचना में अंतर होता है। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे क्या रहेगा? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बहुभाषी कक्षा सहायक है। किसमें सहायक है दोस्तों? भाषायिक जो कौशल है उनमें निपुणता प्राप्त करने में, विभिन्न संस्कृतियों और भाषाओं को जानने में, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को सुदृढ़ बनाने में, उपरोक्त सभी। डी ऑप्शन आपका यहाँ पे क्या रहेगा? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। लोकगीतों को भाषा की कक्षाओं में स्थान दिया जाना चाहिए। क्यों दिया जाना चाहिए दोस्तों? क्योंकि इससे बच्चे सांस्कृतिक जो विशेषताएं हैं उनसे परिचित होते हैं। डी ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। एक सांस्कृतिक पृष्ठभूमि वाली कक्षा में भाषा सीखने के बारे में कौन सा विचार उचित है? बहुसांस्कृतिक पृष्ठभूमि वाली कक्षा है उसके अंदर भाषा सीखने के बारे में कौन सा विचार है जो उचित है दोस्तों? ऑप्शन सी सही रहेगा। भाषा परिवेश का निर्माण किया जाए ताकि भाषा अर्जन की सहन स्थिति बन सके। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। सांस्कृतिक पर्वों के दौरान कक्षा में लोकगीत प्रस्तुति का आयोजन करने का उद्देश्य क्या होता है? क्या क्या उद्देश्य होता है दोस्तों? उद्देश्य होता है कि जो बच्चे हैं उनकी सांस्कृतिक जो सांस्कृतिक जानकारी है उसको बढ़ावा मिले। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। दो भाषा बोलने वाले बच्चे न केवल अन्य भाषाओं पर अच्छा नियंत्रण रखते हैं बल्कि शैक्षिक स्तर पर भी वे क्या होते हैं दोस्तों? अधिक रचनात्मक होते हैं। डी ऑप्शन आपका सही रहेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। प्राथमिक स्तर पर बहुसांस्कृतिक पृष्ठभूमि वाली कक्षा में बच्चे लक्ष्य भाषा के परिवेश से भाषा अर्जित करते हुए भाषा अर्जित करते हुए धीमे धीमे भाषा के रचनात्मक प्रयोग का अभ्यास करने लगते हैं। ऑप्शन बी आपका क्या रहेगा यहाँ पे? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बहुसांस्कृतिक पृष्ठभूमि वाली भाषाई कक्षाओं में भाषा शिक्षण के लिए अत्यावश्यक है। क्या आवश्यक है दोस्तों? परस्पर बातचीत के लिए अनेक अवसरों का निर्माण। बहुसांस्कृतिक या बहुभाषिक जो कक्षा होती है उसकी बात हो रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। सुहेल की मातृभाषा भोजपुरी है। वह हिंदी वाक्य लिखते समय अक्सर ने का सही प्रयोग नहीं करता है। इसका संभावित कारण क्या है दोस्तों?
इसका संभावित कारण है यह उसकी मातृभाषा का प्रभाव है, जहां बोलते समय अक्सर आवश्यक स्थितियों के अंदर ने का प्रयोग नहीं किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। भाषाई विविधता, भाषाई विविधता भारतीय कथाओं का सत्य है। भाषा की कक्षा में एक संसाधन, भाषा है जो कक्षा में एक संसाधन है, बहुभाषिक बच्चे के संज्ञानात्मक विकास की ओर संकेत करती है। तो भाषाई विविधता तीनों ऑप्शन सही है आपका, डी ऑप्शन उपरोक्त सभी यहाँ पे क्या रहेगा, सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्नलिखित वाक्य में रिक्त स्थानों की, रिक्त स्थानों के लिए उपयोग शब्दों का विकल्प चुनिए। उपयोग शब्दों का विकल्प चुनना है। तो घर में बोली जाने वाली, समुदाय के बीच और पड़ोसी की भाषाओं तथा पाठ्य पुस्तक में प्रयुक्त की जाने वाली भाषा के बीच के फासले को काटने का भरपूर प्रयास किया जाना चाहिए। ए ऑप्शन यहाँ पे आएगा घर, यहाँ पे समुदाय और यहाँ पर पाठ्य पुस्तक। ऑप्शन ए आपका सही हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। रागिनी हमेशा हेडपंप को चापाकल बोलती है, एक शिक्षिका के रूप में आप क्या करेंगे? क्या करेंगे? संपूर्ण कक्षा को बताएंगे कि हेडपंप, हेडपंप है उसको चापाकल भी कहा जाता है। ऑप्शन डी आपका क्या रहेगा, सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। भाषा की पाठ्य पुस्तक में लोकगीतों का, लोकगीतों को स्थान देना, लोकगीतों को स्थान देना भारत की सांस्कृतिक विशेषताओं से परिचित होने में मदद करता है। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। सुहेल एक साल पहले असम से, असम से क्या आया था, पंजाब आया। वह हिंदी भाषा का प्रयोग करते समय त्रुटियां करता है। एक शिक्षक के रूप में आप किस कथन को सही मानेंगे दोस्तों? तो बी ऑप्शन वाले को। सुहेल को भाषा प्रयोग के अधिकाधिक अवसर व प्रोत्साहन देना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बहुभाषिक कक्षा के संदर्भ में आप इनमें से किस गतिविधि को सर्वाधिक उचित समझते हैं? किस गतिविधि को है जो आप सर्वाधिक उचित समझते हैं दोस्तों? किसको? हिंदी पाठों में आए चिड़िया पुस्तकों को आपकी भाषा में क्या कहते हैं बताइए। ऑप्शन डी सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बहुभाषिकता, बहुभाषिकता बच्चे की अस्मिता का निर्माण करती है। ऑप्शन सी आपका सही रहेगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बहुभाषिक कक्षा में शिक्षक में इतनी योग्यता अवश्य हो कि वह, कि वह सभी बच्चों की मातृभाषाओं की संरचनाओं को जान सके। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे क्या रहेगा, सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बहुसांस्कृतिक पृष्ठभूमि वाली कक्षा में भाषा शिक्षक को क्या करना चाहिए? क्या करना चाहिए? परस्पर बातचीत करने के अधिक से अधिक अवसर देने चाहिए। ए ऑप्शन सही है यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नीना की कक्षा में बच्चे अक्सर एक संकल्पना, वस्तु, प्राणी के लिए अलग-अलग भाषाओं के शब्द खोजते हैं। नीना ऐसा क्यों करती है?
ऐसा क्यों करती है? बहुभाषिकता को बढ़ावा देने के लिए। ऑप्शन सी आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार कौन सा कथन सही है? इनमें से कौन सा कथन सही है दोस्तों? ऑप्शन बी वाला, भाषा शिक्षण एक प्रकार से अन्य विषयों की कक्षाओं में भी मौजूद रहता है। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। विद्यालय में एक से अधिक भाषाओं का शिक्षण, विद्यालय के अंदर एक से अधिक भाषाओं का शिक्षण है वो बहुभाषिकता और राष्ट्रीय सद्भाव का प्रसार करता है, प्रचार प्रसार करता है। ऑप्शन आपका सी यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। एक बहु बहुभाषिक कक्षा में बच्चों की गृह भाषा के प्रयोग को, गृह भाषा के प्रयोग को क्या देना चाहिए? सम्मान देना चाहिए। बी ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। भाषा शिक्षक को एक सांस्कृतिक कक्षा में किस बात पर बल देना चाहिए? जो भाषा शिक्षक है उसको एक बहुसांस्कृतिक कक्षा है उसमें किस बात पर बल देना चाहिए? बच्चों को भाषा प्रयोग करने के अधिक से अधिक अवसर देने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। भाषा सीखने का अर्थ उस भाषा की सीखना भी है, क्योंकि भाषा किसी भी का अभिन्न हिस्सा होता है। संस्कृति और संस्कृति, ऑप्शन बी। भाषा सीखने का अर्थ उस भाषा की संस्कृति सीखना भी है, क्योंकि भाषा किसी भी संस्कृति का अभिन्न हिस्सा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। तुम्हारे आसपास में ऐसे कौन कौन से फूल हैं जिनकी बहुत तेज महक है? फूलों के नाम अपनी भाषा में लिखो। हिंदी भाषा के इन अभ्यासों का उद्देश्य है, क्या उद्देश्य है दोस्तों? पाठ को अपने अनुभव संसार से जोड़ने के अवसर देना और बहुभाषिकता को पोषित करना। ए ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। भाषा के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? इनमें से कौन सा कथन है जो सही नहीं है दोस्तों? भाषागत विविधता एक समस्या है, ये कथन सही नहीं है, डी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। भाषा की कक्षा में यह जरूरी है कि जो भाषाई कक्षा होती है उसमें यह जरूरी है कि भाषिक पृष्ठभूमि के आधार पर किसी को पीछे न छोड़ा जाए। ऑप्शन सी आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। भाषा की पाठ्य पुस्तकों में हिंदीतर भाषाओं को भी जगह मिल, मिलनी चाहिए। इस कथन के समर्थन में कौन सा तर्क काम करेगा दोस्तों? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें जो त्रिभाषा सूत्र है उसका क्या किया गया है? पालन किया गया है। तो आपका डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, त्रिभाषा सूत्र का पालन किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। प्रत्येक भाषा की पृष्ठभूमि में अवस्थित भाषिक व्यवस्था ही और कार्यक्रमों को गढ़ती है तथा व्यक्ति के मानसिक क्रियाकलाप के लिए निर्देशन का कार्य करती है। सही आंसर धारणाएं। तो प्रत्येक भाषा की पृष्ठभूमि में अवस्थित भाषिक अवस्था व्यवस्था ही धारणाओं और कार्यक्रमों को गढ़ती है। ऑप्शन बी आपका सही रहेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। त्रिभाषा सूत्र में हिंदी का स्थान है। त्रिभाषा सूत्र के अंदर हिंदी का स्थान किसका है दोस्तों? राष्ट्रभाषा के रूप में। डी ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। हिंदी भाषा की कक्षा में, जो हिंदी भाषा की कक्षा है उसके अंदर सभी बच्चे एक ही भाषा के नहीं होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। उच्च प्राथमिक स्तर पर बहुभाषिक कक्षा में बच्चों की भाषा या भाषाएं, उच्च प्राथमिक स्तर पर जो बहुभाषिक कक्षा है उसमें बच्चों की जो भाषा है या भाषाएं हैं वो एक संसाधन होती है। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बहुभाषिक कक्षा की आवश्यकताओं को संबोधित करने में सर्वाधिक सहायक है, कौन सहायक है? विविध स्वरूपी पाठ्य सामग्री। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। मैं अपनी कक्षा में बहुभाषिकता को महत्व देती हूं, इसलिए मैं इसलिए मैं सभी बच्चों को अपनी मातृभाषा में कहने सुनने की आज़ादी देती हूं। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। द्वितीय भाषा सीखने के संदर्भ में सबसे कम महत्वपूर्ण है, क्या महत्वपूर्ण है? अभिभावक से प्राप्त प्रोत्साहन द्वितीय भाषा सीखने में सबसे कम महत्वपूर्ण होता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बच्चे के स्कूल की भाषा और घर एवं पड़ोस में भाषा में होना या होनी चाहिए, क्या होना चाहिए? समरूपता। बी ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने सिखाने की प्रक्रिया में सीखने सिखाने की प्रक्रिया में बच्चों की भाषिक पृष्ठभूमि की उपेक्षा बिल्कुल नहीं की जा सकती है। ऑप्शन बी आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। भोजपुरी भाषी मोना श को श र को ड़ बोलती है, इसका सर्वाधिक संभावित कारण क्या हो सकता है? क्या हो सकता है? मातृभाषा का व्याघात। ऑप्शन डी आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। किस तरह के बच्चों को हिंदी भाषा सीखने में अधिक कठिनाई का सामना करना पड़ेगा? किस तरह के बच्चों को करना पड़ेगा? जिनकी मातृभाषा हिंदी से भिन्न होती है। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। भाषा कौशलों के संबंध में कौन सर्वाधिक महत्वपूर्ण कथन कौन सा है? कौन सा है दोस्तों? चारू कौशलों को प्रयोग करने में निपुण बनाना। डी ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। भाषाई कौशल, भाषाई कौशल एक दूसरे पर क्या होते हैं? निर्भर होते हैं, अंतर संबंधित होते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। कौशल अन्य भाषाई कौशलों के विकास का आधार होता है। कौन सा कौशल? कौन सा होता है? श्रवण कौशल। जो अन्य कौशल होते हैं उनके विकास का आधार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों ये, श्रवण कौशल का सबसे कम महत्वपूर्ण उद्देश्य है।
क्या उद्देश्य है सबसे कम महत्वपूर्ण? केवल सुनने की क्षमता को विकसित करना, ये सबसे कम महत्वपूर्ण उद्देश्य है श्रवण कौशल का दोस्तों। तो दोस्तों आज हमारे कंप्लीट हो गए हैं हिंदी शिक्षण विधियों के 500 Important Questions दोस्तों। अभी तक अगर आपने सभी वीडियो नहीं देखे हैं तो एक बार सभी है प्लेलिस्ट में जाके सभी वीडियो देखें और कमेंट करके बताएं कि वीडियो आपको कैसे लगे। अधिक से अधिक अपने मित्रों के पास शेयर भी करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।